Hello and Welcome, आज के वीडियो में हम समझेंगे endomembrane system को और ये कैसे काम करता है उसे, तो सबसे पहले endomembrane system होता क्या है, तो जैसा हम जानते हैं कि eukaryotic cells में जादातर cell organelles एक membrane के अंदर बंद रहते हैं, तो इसमें से कुछ cell organelles एक साथ coordination में काम करते हैं, जिसमें कि वो किसी चीज क cell product को synthesize भी करते हैं उसको modify भी करते हैं और उसको target तक पहुचाने का भी काम करते हैं तो endo membrane system में वो cell organelle आते हैं जो एक दूसरे के साथ coordination में काम करते हैं इसको आप एसे भी समझ सकते हो जैसे कोई school का function होता है तो उसमें सारे लोग मिल के काम करते हैं जैसे स्कूल का स्टाफ भी काम करता है, टीचर्स भी काम करते हैं, उसके बाद स्टुडेंट्स भी इन्वाल्व होते हैं, तब भी वो function successful होता है. इसी तरह cell के अंदर endomembrane system में जितने भी cell organelles होते हैं, वो एक साथ काम करके cell के functions को perform करते हैं जैसे हम यहाँ पे definition में भी समझ सकते हैं कि endomembrane system है a collection of membrane bound organelles जैसे eukaryotic cell में ज्यादा तर cell organelles membrane bound होते हैं जो कि work together to synthesize, modify and export the cell products और कौनसे cell products like protein और lipid तो जितना भी cell product बनता है उसको बनाने से लेके और उसको export करने तक का काम जिन cell organelles के द्वारा होता है उसको हम endomembrane system में रखते हैं और यह coordination में काम करते हैं और एक integrated system मनाते हैं तो यहाँ endomembrane system में हम कौन-कौन से cell organelles देखते हैं उसमें यह 4 cell organelles आते हैं endoplasmic reticulum, golgi complex, lysosome और vacuole इसके अलावा जो इस endomembrane system में involved नहीं होते हैं अपना independently काम करते हैं उसमें आता है mitochondria, chloroplast और परम्ष्ट यह हमने समझा कि endomembrane system के अंदर यह 4 organelles in coordination काम करते हैं अब यह कैसे यह function perform करते हैं इसको समझ लेते हैं तो यहाँ पर मैंने endomembrane system के अंदर आने वाले 4 organelles को लिखा हुआ है तो एके करके हम इनका काम समझेंगे और देखेंगे कैसे इनका function एक दूसरे से related होता है तो यहाँ पर यह जो diagram आपको दिख रहा है यह है एक cell जिसमें बाहर की तरफ है plasma membrane इसमें मैंने सारे cell organelles नहीं बनाये हैं सिर्फ वो ही दिखाए हैं जो इस endomembrane system में आते हैं तो यहाँ पर इस plasma membrane के अंदर मतलब cell के अंदर एक cell organelles होता है जो इसका controlling center कह रहाता है इसको हम nucleus कहते है यह nucleus बन रहता है दो envelope में यह दो membrane में जिसमें बाहर वाली होती है outer nuclear membrane और अंदर वाली को हम कहते है inner nuclear membrane तो यह जो outer nuclear membrane होती है इसके evagination से बनती है rough ER अब evagination का क्या मतलब होता है हमने देखा था invagination जो की अंदर की तरफ fold होता है तो evagination क्या होता है evagination में हम देखते हैं कि बाहर की तरफ protrude होती है ये envelope और बनाती है rough ER रफ ER बनती है outer nuclear envelope में protrude होने से तो इस rough endoplasmic reticulum को हम rough क्यूं कह रहे हैं क्यूंकि इसकी surface पर attach होते है यह ribosome, अब इन ribosome का क्या काम होता है, इन ribosome का काम है protein synthesis का, मतलब यह protein बनाते हैं, इसके अलावा smooth endoplasmic reticulum भी होती है, जो की बनाती है lipid, तो बात करते हैं पहले protein की, तो यहाँ पर जितने भी ribosome होते हैं, वो protein synthesis का काम करते हैं, अब nucleus से एक mRNA code होता है, और वो बाहर आता है और attach होता है इन ribosomes पर, तो आप यहाँ देख सकते हो, कि यह यहाँ पर आकर mRNA लग चुका है, तो जैसे ही mRNA लगता है, protein synthesis शुरू हो जाती है, तो यहाँ पर यह जो yellow color के आपको दिखाई दे रही है, मान लेते हैं, यह protein synthesis होई है, तो यह protein जब बन जाती है, तो यह जाकर endoplasmic reticulum की membrane पर attach होती है, और जैसे ही यह attach होती है, वहाँ एक vesicle बननी शुरू हो जाती है, तो यह membrane से एक vesicle form होती है, जिसमें की pack होता है protein, अब इन vesicles की quality होती है, कि यह membrane के साथ attach भी हो सकती है, fuse भी हो सकती है, और उनसे secret out भी हो सकती है, तो यह vesicle बनी है endoplasmic reticulum की membrane से, अब ये जो vesicle form होती है इसमें protein pack है लेकिन ये protein अभी तक पूरी तरह ready नहीं है कि इसको target तक पहुचाया जा सके तो अब क्या होता है अब बात आती है endomembrane system के second cell organelle की जिसका नाम है golgi complex तो ये protein अब golgi complex की तरफ जाता है जो कि endoplasmic reticulum के ठीक नीचे present होता है cell में तो यहाँ पर ये जैसे ही protein बनके vesicle में pack होके golgi complex की तरफ जाता है तो अगेन ये vesicle इसकी membrane पर attach होती है और attach होने के बाद इससे fuse होती है और जो protein ये endoplasmic reticulum से carry किया था यहाँ पर ये छोड़ देती है अब ये golgi complex इसके साथ क्या करता है यहाँ पर protein का modification होता है या फिर हम कह सकते हैं कि यहाँ protein का glycosylation होता है तो glycosylation से क्या मतलब है glycosylation में protein में एक sugar add की जाती है और sugar add होने के बाद ये protein मन जाता है glycoprotein तो यहाँ पर जैसे ही ये protein छोड़ी जाती है इसके साथ processing शुरू हो जाती है और ये yellow color का protein आपको दिख रहा होगा यहाँ पर फिर मैंने एक green color का add किया है तो मान लेते हैं यहाँ पर एक sugar add हो चुकी है तो ये स्टरने से होकर गुजरता है Golgi complex के और इसकी processing चलती है फिर बाद में अगेन ये जो protein ready हो जाता है इसको फिर से vesicles की form में secret out कर दिया जाता है plasma membrane वाली जो side होती है Golgi complex की अभी ये vesicles की form में protein ready है अपने target तक जाने में तो अगर मान लेकि ये cell एक animal cell है तो यहाँ पर present होगा lysosome तो ये जो protein है मान लेते हैं एक enzyme है जो की lysosomal enzyme है तो यहाँ पर इस protein को छोड़ दिया जाता है lysosome के पास तो ये बन जाते हैं lysosome लेकिन अगर ये cell animal cell नहीं है तो इसमें कोई भी lysosome नहीं होगा फिर क्या बात आती है फिर होता है plant cell है अगर तो इसके पास vacuol अगर ये protein vacuol के लिए बना है तो ये वहाँ पर vacuol में store हो जाता है तो plant cell में पाई जाने वाली vacuol इस protein को जो release हुआ है Golgi complex से इसको store कर लेगी और अगर future में इसका use होना है तो उस time पर ये release कर दिया जाएगा क्यूंकि plant cell में lysosome नहीं होते और ये vacuol ये पाई जाती है अगर इन दोनों के लिए भी नहीं बना है तो ये protein फिर packed vesicle की form में plasma membrane के पास आता है और ये vesicle इसके साथ fuse हो के secret out कर देती है इस protein को cell के बाहर तो माल लेते हैं कि ये protein जाएगा किसी और cell के पास और वहाँ function के लिए बना है तो यहाँ पर ये तीन target हो सकते हैं इसके अलाव पर वह protein जाना है किस function के लिए वह बना है तो यहाँ पर हमने देखा कि protein की synthesis, processing और उसको target तक पहुचाने का काम ये endomembrane system करता है इसी तरह lipid की भी synthesis होती है और उसकी भी processing होती है तो endomembrane system coordination में काम करता है protein synthesis से या फिर lipid synthesis को बनाने से लेके और उसको target तक पहुचाने का तो हमने समझा कि endomembrane system में जो cell organelle आते हैं कौन-कौन से होते हैं और वो क्या-क्या function करते हैं तो I hope आपको अच्छे से समझ में आया होका endomembrane system मिलेंगे next video में until then take care and bye-bye